Hello my dear students, मेरा नाम है शेख सद्दाम और आप सभी का स्वागत करता हूं मैं आपके अपने यूट्यूब चैनल में Golden tutorial. आज का हमारा टॉपिक है अंकिला मी दास तुझा, संतवाणी का चैप्टर नंबर अ। अंकिला मी दास तुझा का मतलब क्या है? आज से मैं तेरा दास और तू मेरा मालिक। हम गॉड को मानते हैं ना, और उनको क्या बोलते हैं हम कि आज से मैं तेरे ही गुण गाने वाला हूँ, मैं तेरा ही दास हूँ, तेरा ही भक्त हूँ, ऐसा। ठीक है, तो ये जो पोएम है वो किसने लिखी है? sant Namdev जी ने लिखी है। ठीक है, तो हमारे कवि जो है उनकी बॉर्न डेट क्या है? 1270, और उनकी डेथ कब हुई? 1350। ठीक है, तो चलो आइए पढ़ते हैं हमारा फर्स्ट पैराग्राफ जो कि हमारे कवि के बारे में हमको दिया गया है। वारकरी संप्रदायातील थोर कवी। वारकरी जो है एक ये टेम्पल है पंढरपुर नाम के गांव में। यहाँ पे टेन टेन फिफ्टीन फिफ्टीन डेज तक के लोग चलकर वो उस टेम्पल में जाते हैं। तो ये वहाँ के महान संत कवि है sant Namdev. आपने नाइन्थ स्टैंडर्ड में भी पढ़ा होगा, sant Namdev, संत एकनाथ, संत तुकाराम। ठीक है, तो ये वहाँ के जो है महान कवि है। संत नामदेवांची अभंग रचना अतिशय उत्कट असून त्यांच्या अभंगाची भाषा सुबोध सरळ साधी आहे। तो इन ये जब भी मतलब अपनी पोएम लिखते थे, ये कैसी थी, बहुत ही लोगों को पसंद आती थी और एकदम ही सिंपल भाषा में लिखी जाती थी। ओके, ये ऐसी भाषा यूज़ करते थे अपनी पोएम लिखने के लिए। त्यांनी हिंदी ही रचना केली, तो उन्होंने हिंदी में भी रचनाएं लिखी है। पंजाबात जाऊन त्यांनी भगवत धर्माची पताका फडकवली। तो पंजाब में भी इन्होंने जो है भगवत धर्म के रिलेटेड इन्होंने जो भी चीज़ें लिखी वो बहुत ही फेमस हुई वहाँ पर। शिखांच्या गुरु ग्रंथसाहेब या ग्रंथात त्यांची 61 कवने समाविष्ट असून भक्त नामदेव जी की मुखबानी या नावाने ती प्रसिद्ध आहे। तो गुरु ग्रंथ साहेब में भी इन्होंने पंजाब में जो लिखी उसके अंदर सिक्सटी वन, इकसठ, इकसठ कवने लिखी इन्होंने, जो भक्त नामदेव, भक्त नामदेव जी की मुखबानी ये नाम से बहुत ज़्यादा फेमस और वहाँ पे प्रसिद्ध है। ओके, तो चलो आइए हम पढ़ते हैं हमारे पोएम के बारे में। प्रस्तुत, प्रस्तुत मतलब ये जो दी गई हमारी पोएम है, अभंगमध्ये संत नामदेवांनी विविध दृष्टांतून परमेश्वरा कृपाची याचना केली आहे। तो प्रस्तुत अभंगात मतलब ये पोएम में sant Namdev जी जो विविध, विविध मतलब डिफरेंट, दृष्टातून एग्जाम्पल, परमेश्वर मतलब गॉड, कृपाची याचना के लिए है मतलब ब्लेसिंग के लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं। जो ये sant Namdev है अलग अलग दृष्टि, अलग अलग एग्जाम्पल देकर अपने गॉड से वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि वो हम पर दया करे और हम पर कृपा करे, कृपा करने की याचना कर रहे हैं, रिक्वेस्ट। तो चलो आइए पढ़ते हैं हमारी फर्स्ट स्टैंजा। अग्नि मजी पाड़े बाड़ू, माता धावे कनवाड़ू। अग्नि मजी मतलब जो फॉरेस्ट फायर होता है ना, उसको बोला जाता है अग्नि मजी मराठी में। पड़े मतलब गिरना, बाड़ू मतलब बच्चा बेबी, माता, माता मतलब मॉम मदर, धावे मतलब भागना, कनवाड़ू मतलब दया। तो जब कभी भी ऐसी मुसीबत आती है, एक जब बच्चा छोटा सा जब वो आग में गिरने वाला रहता है तो उसकी माँ उसे कैसा दया से मतलब इतना मतलब अपना कोई भी काम होगा उस चीज़ को छोड़ छाड़ कर भाग कर उसको बचा लेती है, वो दिया गया है। तैसा धावे माजिया काजा अंकिला मी दास तुझा। तो ठीक उसी तरह आप भी मेरे पास भाग कर आ जाओ मेरे काम करने के लिए, ऐसा अंकिला मी दास तुझा ऐसा बोलते हुए गॉड को sant Namdev बोल रहे हैं यहाँ पर। तो आइए थर्ड स्टैंजा देखते हैं। स्वेची झेपावे पक्षिणी पिल्ली पड़ताची धरणी। स्वेची झेपावे मतलब झपटते हैं ना, उसको झेपावे बोलते हैं। पक्षिणी मतलब बर्ड, जो फीमेल बर्ड है उनको बोला गया है पक्षिणी। पिल्ली, पिल्ली मतलब जो पक्षी का जो छोटा सा बेबी होता है उसको पिल्ली बोलेंगे। पड़तीच मतलब नीचे गिरना और धरनी मतलब धरती मतलब ज़मीन पर। ओके, तो मतलब जब कभी भी मतलब ये लोग खाना खाने के लिए लेने के लिए जाते हैं, चिड़िया हो गई या फिर कोई भी फ्लाइंग बर्ड्स हो गए, तो वो अपने बच्चों को सुला कर जाते हैं और वो हर वक्त चिंतित रहते हैं कि उनका जो बच्चा है वो झाड़ के ऊपर से घोंसले से ज़मीन पर गिर ना जाए। तो वो हमेशा मतलब ग-, अ, वापस आने की कोशिश में रहते हैं जल्द से जल्द। और वो ऐसी कभी भी सिचुएशन आती है तो वो अपने बच्चों को ज़मीन पे गिरने से जल्द से जल्द बचा लेते हैं हवा में ही। तो ऐसी इसके लिए झेपावे लिखा हुआ है उधर। चलो आओ पढ़ते हैं अभी हम लोग का फोर्थ स्टैंजा। भुकेले वत्सरावे धेनु हंबरते धावे। तो भूकेले मतलब हंगरी, जब एकदम भूख लगती है ना उसको बोलेंगे भूकेले। वात्सरावे मतलब गाय का जो बछड़ा होता है उसको बोलेंगे वात्सरावे मराठी में।
धेनु हुम्बरत धावे, तो धेनु का मतलब हो गया फीमेल जो गाय होती है, गाय, बैल को तो मतलब मेल बोलेंगे, और फीमेल जो गाय, जो गाय होती है जो दूध पिलाती है अपने बच्चे को, उसको धेनु बोलेंगे। हुम्बरते धावे, तो जब कभी भी उसका बच्चा जब ज़ोर ज़ोर से भूखा रहता है और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाता है, तब धेनु जो गाय होती है वो उसको दूध पिलाने के लिए उसकी तरफ भागती है, आवाज़ लगाती है, हुम्बरती है, भैं भैं करके चिल्लाकर अपने मालिक को बोलती है। तब वो उसको खोलकर फटाक से अपने वो बच्चे के पास जाकर उसको फीडिंग करती है। वानवा लागलेस वनी पाड़स चिंतित हरिणी, तो वानवा मतलब जंगल में जो आग लग जाती है उसको बोलेंगे हम लोग वानवा। ओके, लागलेस वनी तो लगना, आग लगना, किसमें? वनी, वनी मतलब जंगल, घना जंगल होता है ना वैसा, जैसे चार पांच पेड़ है तो उसको जंगल नहीं बोलेंगे, पूरा घना जंगल होगा उसको बोलेंगे। पाड़स चिंतित हरिणी, पाड़स मतलब जो बेबी डियर होता है उसको हम लोग पाड़स बोलेंगे। ओके, और चिंतित हरिणी मतलब जो मदर डियर होता है उसको हम लोग हरिणी बोले यहाँ पर। तो पाड़स की चिंता में हर वक्त जो हिरन होता है अपनी जो बेबी का जो है वो हर वक्त उसका टेक केयर करने के लिए खड़ा रहता है कि मतलब ये कभी जंगल में अगर आग लग गई तो मेरे बच्चे को कुछ हो जाएगा ऐसा कुछ, तो वो कभी भी अपने बच्चे को कहीं छोड़कर नहीं जाता, वो हर वक्त उसके लिए चिंतित होता है। नामा मने मेघा जैसा विनवितो चातक तैसा, तो नामा मने मेघा जैसा मतलब ये जो नाम के जो बादल है उसको आप मेरे पर बरसाओ, ऐसा कौन बोल रहा है? चातक बोल रहा है। चातक मीन्स एक पक्षी है जो सिर्फ बादल के बूंदों से, बादल जब रेन होती है, बारिश होती है, तब उसके जब बूंद गिरते हैं तब वो उसको हवे में ही पी लेता है, वो ज़मीन पे गिरा हुआ पानी नहीं पीता है। तो वो गॉड को जैसे बोल रहा है कि ये जो नाम के बादल है उसको आप बरसाओ। विनिवितो मतलब विनंती करना, ऐसा कौन विनंती कर रहा है? चातक। तो ठीक उसी तरह sant Namdev भी गॉड से विनंती कर रहे हैं, ये पांच अलग-अलग एग्जाम्पल्स लेकर। ओके, तो आप ये पोएम के जो अभी मैंने एक्सप्लेनेशन दिए हिंदी में, आप प्लीज़ इसको कम से कम तीन से चार बार देखिए तो आपको इजीली समझ में आएगा। और ये जितनी भी एक्सरसाइज दी है और ये जितने भी मीनिंग्स दिया गया है ये प्लीज़ आप अच्छे से देखिए और इसको सॉल्व कीजिए, गाइड्स के अंदर इसके आंसर्स को मैच कीजिए और आपको समझ में आ जाएगा, इसके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे तो आप एग्ज़ाम में अच्छे से लिख पाओगे। और आप प्लीज़ मुझे बताइए कि आपको कौन सा चैप्टर पढ़ना है या फिर सीखना है, तो मैं उसकी वीडियो जल्द से जल्द अपलोड करूँगा। और आप प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करें, लाइक करें और अपने सारे school फ्रेंड्स के साथ में इसको share करें। और कोई भी अगर डाउट्स आते तो प्लीज़ comment बॉक्स में मुझे comment करके बताइए, मैं उन डाउट्स को जल्द से जल्द क्लियर करने की कोशिश करूँगा। Thank you so much, good bye.